Hello students, welcome here again on my channel JANKARI HITT, myself Hit Abhilashi Sharma. आज हम बात करेंगे ACCOUNTANCY से रिलेटेड बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक वीडियो नंबर 40 EH में Bank Reconciliation Statement, जिसको शॉर्ट में BRS कहते हैं। इसका मीनिंग क्या है, need of BRS, how to prepare bank reconciliation statement, और साथ में कुछ Practical Problems भी होंगी जिससे इस बात को हम क्लियर करेंगे कि बैंक रिकंसिलिएशन का प्रैक्टिकल रूप क्या है। Let's move ahead with me to discuss today's content. Students, एक अलर्ट हमेशा मैं देता हूं, वो ध्यान रखना कि वीडियो को कंप्लीट देखें, ईयरफोन यूज करके देखें और अपने डिवाइस की फुल स्क्रीन करके देखें, तभी आपको कंप्लीट और उस हालत तक कंटेंट समझ आएगा कि आपको बहुत आसान लगेगा वो। तो आगे बढ़ते हैं। आज ये एक पासबुक है, आप देख रहे होंगे पासबुक लिखा हुआ है, भारतीय state bank, State Bank of India की पासबुक है। ऐसी पासबुक आप सभी ने अपने घरों में देखी होंगी। अगर पासबुक को खोलो तो उसमें ज़्यादातर बैंक की जो पासबुक है उसमें ऐसे ही कॉलम होते हैं, डेट, पर्टिकुलर्स, विड्रॉल में लिखा होता है डेबिट और डिपॉजिट्स में लिखा होता है सीआर क्रेडिट और बैलेंस। ये किसी कस्टमर की पासबुक है, उसका बैलेंस ब्रॉट फॉरवर्ड किया है 2000, बाय कैश उसने 4000 डिपॉजिट किए तो बैलेंस बढ़कर हो गया 6000। टू चेक उसने पेमेंट की है, जिसकी भी पासबुक है 2000 की, विड्रॉल्स तभी लिखा, विड्रॉल मीन्स पैसे निकाल लिए, तो उसका बैलेंस 6000 में से जब 2000 माइनस किए तो कम होके फिर 4000 रह गया। इसके बाद उसने बाय चेक 7500 डिपॉजिट किए तो उसके बैलेंस में 7500 ऐड हुए, तो न्यू बैलेंस क्या बन गया 11500। इस तरह से कस्टमर लगातार पैसे निकालता रहता है, डिपॉजिट करता रहता है और फाइनल में बैलेंस आ जाता है। एक चीज देख रहे होंगे कि जब भी बैलेंस, जब भी डिपॉजिट करवा रहा है तो बैंक उसको क्रेडिट करता है। क्यों करता है, हमें रीजन पता होना चाहिए, क्योंकि जितना जितना हम पैसा बैंक में जमा करवाएँगे एज ए कस्टमर, बैंक को वो हमें वापस भी करने हैं ना, बैंक हमें देगा, तो जिसको पैसे देने हों वो हमारा क्या होता है, कर्जाई, कर्जदार, क्रेडिटर। तो हम बैंक के क्रेडिटर बन गए, इसीलिए बैंक में जब भी कोई कस्टमर पैसे जमा करवाता है बैंक उसको क्रेडिट कर देता है, क्योंकि वो कस्टमर बैंक का क्या बन जाता है, क्रेडिटर। समझ लगी बात? आगे बढ़, ये थी पासबुक। उसके बाद आया हुआ है कैश बुक। ये मैंने डबल कॉलम कैश बुक का परफॉर्म दिया हुआ है एक एग्जांपल, और साथ में ऊपर परफॉर्मा है ट्रिपल कॉलम कैश बुक का। कैश डबल कॉलम में देखो कैश और बैंक, साथ में आपको पता है डिस्काउंट का कॉलम हो सकता है, तो ये ट्रिपल कॉलम बन जाती है। एक बात याद रखो, जब अब मैं कैश बुक की बात करूँगा और सारी वीडियो में जब मैं कहूँ कैश बुक में इतना बैलेंस, कैश बुक में इतना बैलेंस, कैश बुक में से ये जमा किया, तो कैश बुक का बैंक कॉलम माना जाएगा अभी, ध्यान रखो ये बात। कैश बुक का मतलब आज बैंक कॉलम है सिर्फ, कैश कॉलम की बात मैं कहीं भी नहीं करूँगा। तो ये आज हम इस कॉलम की बात करेंगे, बैंक कॉलम की, कैश बुक की, चाहे वो सिंगल है, चाहे डबल है या ट्रिपल कॉलम है।
अब डेबिट साइड में कैश बुक के जो बैंक कॉलम है इसमें जब भी पैसा डिपॉजिट होता है, जमा करवाया जाता है तो डेबिट साइड आता है, और जब भी बैंक में से कोई पेमेंट की जाती है तो उस हालत में बैंक में से पैसा विड्रा किया जाता है तो क्रेडिट साइड आता है। ध्यान रखना ये कैश बुक में है। तो आगे बढ़ते हैं स्टूडेंट्स। तो आगे दोनों को मैं कंबाइंड रूप में दिखा रहा हूं। ये है कैश बुक, एक ही बिजनेसमैन की कैश बुक और पासबुक है। जितने भी पैसे कस्टमर ने बैंक में जमा करवाए वो डेबिट साइड में, और यहां पर वो क्रेडिट साइड में आएंगे बैंक में। और जितने भी बैंक में से पेमेंट की गई कैश बुक में, ये दिख रहा है क्रेडिट साइड में, ये यहां तक जो 3500 तक जितनी भी पेमेंट की गई है वो यहां विड्रॉल में आएगी। लेकिन इन साइडों का अगर हम मिलान भी कर दें तब भी देख रहे होगे आप में कुछ एंट्रीज डेबिट में यहाँ है, यहाँ नहीं, कुछ यहाँ क्रेडिट में है, यहाँ डेबिट में नहीं, कुछ कैश बुक की क्रेडिट साइड में है, पासबुक के विड्रॉल में नहीं है। तो उसी का इफेक्ट पड़ा कि कैश बुक का बैलेंस 33,000 आ रहा है और पासबुक का बैलेंस 39,930 आ रहा है। सेम क्यों नहीं है जब एक ही बिजनेसमैन की बैंक की ट्रांजैक्शन है? यही तो जरूरत है, यही तो आज का क्वेश्चन राइज होता है कि ये डिफरेंस क्यों है। आओ बात करते हैं ऐसा, इससे आगे बढ़ Bank Reconciliation Statement. उन्हीं कारणों के कारण जिसके मैंने कहा कि बैलेंस में डिफरेंस आ रहा है, हमें एक स्टेटमेंट बनाने की जरूरत पड़ती है, that is bank reconciliation statement. When any customer of bank receives the bank passbook or bank statement record from the bank, he compares it with the bank column of cash book. जब भी किसी कस्टमर को बैंक से उसकी पासबुक मिलती है या उसको बैंक की स्टेटमेंट प्राप्त होती है पर्टिकुलर पीरियड की, पर्टिकुलर पीरियड तक, तो उसको वो कैश बुक की बैंक कॉलम के साथ मिलान करता है, भी कंपेयर करता है। नॉर्मली तो सेम एंट्रीज होनी चाहिए, सेम बैलेंस होना चाहिए, but in practice these two generally differ, दोनों में डिफरेंस रहता है। एज ए बिजनेसमैन जब हम देखते हैं दोनों में डिफरेंस आ ही जाता है। इसी कारण हमें BRS की जरूरत पड़ी है अभी, need for preparing BRS arises, इसी कारण इसको बनाने की जरूरत महसूस हुई। फिर BRS होता क्या है, Bank Reconciliation Statement किसको कहते हैं? BRS is such a statement which is prepared to reconcile the bank balance as per cash book with the balance as per bank passbook or the bank statement. BRS एक ऐसी स्टेटमेंट है जो कैश बुक के बैंक बैलेंस का मिलान पासबुक के बैंक बैलेंस के साथ करती है, पासबुक का जो बैंक द्वारा जो पासबुक जारी किया उसके बैलेंस के साथ करती है। It is a statement showing the reason और कॉज ऑफ डिफरेंस। ये ऐसी स्टेटमेंट है जिसमें हमने वो सारे कारण दिखाने हैं जिसके कारण डिफरेंस आया।
जो जो तो आपस में मिल रहे हैं, जो एंट्रीज उसमें कैश बुक में है पास में भी है, जो पासबुक में है वो कैश बुक में भी है, उसका Bank Reconciliation Statement से कोई लेना देना नहीं है। लेकिन जो कारणों के कारण डिफरेंस आएगा, किसी अमाउंट के कारण डिफरेंस आएगा, किसी एंट्री के कारण डिफरेंस आएगा, तो हमें BRS बनानी पड़ती है। BRS में सिर्फ वही चीजें दिखाती हैं जिसके कारण दोनों में डिफरेंस आता है पासबुक और कैश बुक में। It is not a part of book keeping, ये bookkeeping का पार्ट नहीं है, rather it is a method और technique to reconcile cash book and passbook. ये बात ध्यान रखना, ये कोई BRS जो है डबल एंट्री की तरह हमने डेबिट क्रेडिट ऐसा कुछ नहीं करना, ये एक टेक्निक है जिससे हम कैश बुक और पासबुक का मिलान कर सकें, बस रिकंसाइल कर सकें। यही तो कारण है कि BRS बनाने का हर व्यक्ति अपना अपना ढंग देता है, क्योंकि it's just a technique. By preparing BRS if there is any error committed can brings out, क्योंकि अगर हम BRS बनाते हैं, कोई गलती हम हमसे हुई है या बैंक से हुई है, कोई गलती भी नहीं हुई, कोई एंट्री एक में हुई है तो दूसरे में नहीं हुई, तो हम उसका पता लगा सकते हैं with the help of a comparing cash book and passbook and by preparing BRS। तो आगे बात करते हैं इसके बाद, ये डिफरेंस आते क्यों हैं अभी कैश बुक और पासबुक में? हम बार बार कह रहा हूं कि बैलेंस नहीं मिलते, क्यों नहीं मिलते? बहुत से कारण है। कौन कौन से कारण है? थ्योरेटिकली ये क्वेश्चन बड़ा इंपॉर्टेंट है। Cheques issued but not presented for payment. Businessman ने किसी कस्टमर को चेक इशू किया, उसने अपनी कैश बुक में से उसको बैलेंस को कम कर लिया, अभी चेक देगा तो बैलेंस को कम करेगी करेगा, लेकिन कस्टमर ने बैंक में अभी तक पेश नहीं किया। अभी तक का मतलब जिस डेट को हम BRS बना रहे हैं तब तक पेश नहीं किया पेमेंट के लिए, वो पेमेंट लेके नहीं गया, तो बैंक में उसका बैलेंस बढ़ा हुआ है, उसने सोचा मैं आराम से पेमेंट निकाल लूंगा, तो दोनों में डिफरेंस आ जाता है, ये कारण है। सेकंड है cheques sent to bank for collection but not collected by bank. अगर चेक बैंक को कलेक्शन के लिए भेजे हैं कि वो कस्टमर के अकाउंट में जमा कर दे, पर बैंक ने अभी तक कलेक्ट नहीं किए, कैश बुक में तो उसने जब सेंड किए एंट्री कर दी, पासबुक में अभी तक कलेक्शन नहीं हुई, तो दोनों में डिफरेंस आएगा ही आएगा। इसी तरह से तीसरा कारण जो हो सकता है इंटरेस्ट अलाउड ऑन डिपॉजिट्स और interest charge on overdraft by bank. अगर बैंक ने कस्टमर को इंटरेस्ट दिया, उसके अकाउंट में जमा कर दिया, और या बैंक ने इंटरेस्ट ओवरड्राफ्ट पर चार्ज कर लिया, उसमें से कम कर दिया उसके अकाउंट में से, लेकिन कस्टमर को इंफॉर्मेशन नहीं है, तो भी डिफरेंस आएगा। नेक्स्ट वन है bank charges commission and charge debited by bank. कोई भी खर्च, बैंक का अपना खर्च, कोई कमीशन अगर बैंक ने डेबिट कर दी, मींस कस्टमर का बैलेंस कम कर दिया, लेकिन कस्टमर को इंफॉर्मेशन नहीं है, तो कैश बुक और पासबुक में डिफरेंस आएगा। Payments made by bank like insurance premium, अगर बैंक को ने कोई पेमेंट कर दी जिसको कस्टमर ने उसको बोला हुआ था, कस्टमर की इंस्ट्रक्शंस के अकॉर्डिंगली बैंक ने पेमेंट की, जैसे इंश्योरेंस प्रीमियम वगैरह दे दिया, तो भी लेकिन कस्टमर को पता नहीं चला कब दिया पेमेंट उसने, तो उस हालत में दोनों के बैलेंस जो है कैश बुक और पासबुक के वो आपस में नहीं मिलेंगे, डिफरेंस आएगा। डिसऑनर ऑफ बिल, बिल्स और चेक्स, जो बिल ऑफ एक्सचेंज होता है या चेक्स हैं, अगर उनको बैंक में डिपॉजिट करने के लिए भेजा है और या किसी को पेमेंट करनी है हमने चेक के द्वारा, अगर वो चेक डिसऑनर हो गए, उसकी पेमेंट नहीं हुई, पेमेंट जमा भी नहीं हुई, तो उस हालत में कैश बुक और पासबुक के जो बैलेंस है वो उसमें डिफरेंस आएगा। चेक्स इशूड और paid into bank but omitted to be recorded in cash book. Cheque हमने इशू कर दिए या बैंक में पेड मींस जमा कर दिए बट कैश बुक में लिखना ही भूल गए, तो भी डिफरेंस आएगा। Any wrong entry on debit और credit side of cash book और पासबुक। कैश बुक या पासबुक में कुछ भी जरूरी नहीं सब कुछ सही हो, कोई गलत एंट्री हो गई हो, हमने मशीनरी कैश परचेज की थी, हमने बैंक में दिखा दी, तब भी ऐसी पोजीशन हो सकती है। सिमिलरली ऐसी गलती बैंक से भी हो सकती है, किसी और का ट्रांजैक्शन किसी और बिजनेसमैन के अकाउंट में मान लो बैंक से दिखाई गई उस वहाँ के एम्प्लाई से, तो उस हालत में कैश बुक और पासबुक के बैलेंस आपस में नहीं मिलते। सो इसके अलावा भी बहुत से कारण हो सकते हैं जिसके कारण कैश बुक और पासबुक के बैलेंस नहीं मिलते। उसको मिलाने के लिए फिर एक स्टेटमेंट बनाई जाती है, उस स्टेटमेंट को क्या कहते हैं, BRS. जैसे मैंने कहा था ये कैश बुक और पासबुक एक ही बिजनेसमैन की है, जो इसमें डिपॉजिट साइड की एंट्री है इसमें क्रेडिट में, और जो इसकी क्रेडिट साइड की एंट्रीज है पेमेंट साइड की कैश बुक की, इसमें डेबिट में विड्रॉल के रूप में दिखाई जाती हैं। लेकिन सब कुछ दिखाने के बावजूद भी यहाँ कैश बुक का बैलेंस थर्टी थ्री थाउजेंड है, यहाँ thirty nine thousand nine hundred thirty है। कारण क्या हुआ फिर? इसी कारण को ढूँढने के लिए हम इनका मिलान करेंगे। कैसे मिलान करते हैं? कुछ ट्रांजैक्शन ढूंढी जाएँगी जो एक तरफ है दूसरी तरफ नहीं। जैसे आप देख रहे होगे डेबिट में टेन रुपीज दिखाए हुए हैं यहाँ पर, पर यहाँ टेन कुछ भी नहीं है क्रेडिट साइड में। तो ये है क्या? बैंक चार्जेस है। इसका मतलब बैंक ने खर्चा काट लिया अभी, कस्टमर को पता भी नहीं, तो डिफरेंस आ गया। सिमिलरली टेन और फिफ्टी और है, यहाँ पर नहीं है, ये भी कुछ है बैंक चार्जेस है, तो इसके कारण भी डिफरेंस आता है। ऐसी किसी के चेक हो सकते हैं, कोई पेमेंट हो सकती है जिसके कारण डिफरेंस आते हैं, तभी BRS बनाने की जरूरत महसूस होती है। एक बात ध्यान रखो, जब मैं कह रहा हूं नहीं मिल रहा, एक इसका मतलब ये नहीं कि बैंक एंट्री नहीं करेगा, उस डेट तक नहीं की होती जिस डेट को हम मिलान कर रहे हैं। एक ये बात भी ध्यान रखना, हर ट्रांजैक्शन की बात नहीं कर रहा, बहुत सी ट्रांजैक्शन ऐसी होती है कि उस डेट तक चेक हमने भेज दिया, मान लो आज थर्टी तारीख है, बैंक ने उसको दो तारीख को नेक्स्ट मंथ को किया, लेकिन महीने के लास्ट डेट को वो बैलेंस नहीं मिल रहे होंगे, तो भी BRS बनाने की जरूरत महसूस होती है, ये ध्यान रखना। कुछ इंपॉर्टेंट बात BRS के जब हम न्यूमेरिकल पार्ट की बात करेंगे, debit balance of cash book का मतलब पासबुक का क्रेडिट बैलेंस होता है, ये ध्यान रखना। इस दोनों का मतलब होता है कि कस्टमर का कुछ पैसा बैंक में जमा है, means customer have some money as deposited in bank, ये ध्यान रखना।
इसके साथ ही एक बात और ध्यान रखो, जो credit balance as per cash book है या debit balance as per passbook, इसका मतलब ओवरड्राफ्ट होता है भाई, ध्यान रखना। Overdrawn from bank by the customer means bank में से कस्टमर ने ज्यादा पैसा निकाल रखा है। Credit balance as per cash book और debit balance as per passbook, इसका मतलब ओवरड्राफ्ट होता है। ओवरड्राफ्ट नेगेटिव बैलेंस होता है, जबकि अगर कस्टमर का बैलेंस बैंक में जमा है उसका पैसा, वो नेगेटिव नहीं होता, वो पॉजिटिव होता है, ये ध्यान रखना। क्लियर? तो BRS can be started with cash book balance after the bank reconciliation statement we got passbook balance. जब BRS को हम कैश बुक के बैलेंस से शुरू करें तो एंड में जो आंसर आएगा वो पासबुक का आता है, and vice versa means BRS can be started with passbook balance and after reconciliation cash book balance is attained. अगर हम BRS को पासबुक के बैलेंस के साथ शुरू करेंगे तो लास्ट में BRS बनाने के बाद कैश बुक का बैलेंस आएगा। ये बड़ा इंपॉर्टेंट बातें हैं। क्वेश्चन में अगर कैश बुक का बैलेंस दिया तो हम कैश बुक के बैलेंस से शुरू करेंगे और लास्ट में जो आंसर आएगा बैलेंस निकल के आएगा पासबुक का आएगा। डेबिट या क्रेडिट कोई भी हो सकता है। इसी तरह से BRS को अगर हम पासबुक के बैलेंस से शुरू करेंगे तो लास्ट में जो बैलेंस आएगा वो कैश बुक का आएगा। Clear? How to make BRS, BRS बनाते कहते हैं। जैसे मैंने आपको बताया, as to make BRS is a technique, just एक टेक्निक है, ये मेथड है, ये कोई प्रिंसिपल्स नहीं है। It is not a part of book keeping, book keeping का हिस्सा बिल्कुल भी नहीं है। The best and the unique technique जो मैं आपको आज शेयर करने जा रहा हूं, ये ध्यान रखना। Assume yourself as whose balance is given, अपने आप को वो समझो जिसका बैलेंस क्वेश्चन में दिया हुआ है। कैश बुक का बैलेंस दिया हुआ है, मान लो कैश बुक के बैंक कॉलम का मतलब दिया हुआ है बैलेंस, उसको बनाता कौन है? बिजनेसमैन। तो आपने आपको बिजनेसमैन मानना है। If the balance of cash is given, assume yourself as a businessman, and if the balance of passbook is given, assume yourself as a bank. अगर पासबुक का बैलेंस दिया हुआ है, पासबुक को कौन बनाता है? बैंक। तो अपने आप को बैंक समझो। पहले तो अपने आप को ऐसे अज्यूम करना है कि मैं बिजनेसमैन हूं या मैं बैंक हूं। जिसका बैलेंस दिया है उसको हमने अपने आप को वो मानना है। Second, after that assumption, to reconcile both cash book and passbook, one thing must be clear to you, whatever you assumed yourself, you will change only yourself. ये सबसे बड़ी बात है। You don't have any right to change other. आ, एक बार अजम्पशन अपने कर ली कि मैं बिजनेसमैन हूं या मैं बैंक हूं, आपने खुद को ही चेंज करना है भाई। जब भी कोई अमाउंट का डिफरेंस आएगा, उस डिफरेंस को रिकंसाइल करने के लिए आपने खुद को चेंज करना है, आपको दूसरे को चेंज करने का राइट नहीं। अगर आप बिजनेसमैन हो तो बिजनेसमैन को ही चेंज करना है बैंक के अकॉर्डिंगली। अगर आप बैंक हो तो आपने एज ए बैंक खुद को चेंज करना है बिजनेसमैन के अकॉर्डिंगली। आप ना तो जब आप जो हो दूसरे को चेंज नहीं कर सकते, आपने अपने आप को जो भी माना।
पॉजिटिव और favourable balance means debit balance of cash book और क्रेडिट बैलेंस ऑफ पासबुक। ये मैं आपको बता चुका हूं, डेबिट बैलेंस कैश बुक या credit balance of passbook same बात होती है, ये दोनों पॉजिटिव बैलेंस है जिसको फेवरेबल बैलेंस कहते हैं। नेगेटिव और unfavourable balance means credit balance of cash book और डेबिट बैलेंस ऑफ पासबुक, क्योंकि credit balance of cash book और debit balance of passbook same ही बात है। ये दोनों के दोनों नेगेटिव अनफेवरेबल बैलेंस हैं, ये ओवरड्राफ्ट की कंडीशन में होते हैं जब कस्टमर ने ज्यादा पैसा निकाल दिया। Technique to prepare BRS is known as add less method. जिस मेथड से हम यूज करेंगे BRS बनाने के लिए, जिस टेक्निक को यूज करेंगे उसको हम एडलेस मेथड या एडलेस टेक्निक कहते हैं, प्लस माइनस मेथड। आओ बात करें, डायरेक्टली क्वेश्चन से शुरू करते हैं। Numerical problem, prepare BRS on thirty first December two thousand eighteen। हमने इकतीस दिसंबर 2018 को दोनों का मिलान करना है, इसका मतलब ये है इकतीस दिसंबर तक क्या पोजीशन थी, ये कुछ डिफरेंस जब हमने मिलान किया होगा ये सारे डिफरेंस निकल के आए होंगे कैश बुक और पासबुक में से। जैसे मैंने आपने पीछे दिखाया था एक स्लाइड, एक ही बिजनेसमैन की एक ही बिजनेसमैन की कैश बुक और पासबुक दिखाई थी तो कुछ डिफरेंस थे। ऐसी इस क्वेश्चन में ये कुछ डिफरेंस है। सबसे पहले दिया क्या हुआ है क्वेश्चन में, बैलेंस हमने चेक करना है किसका दिया हुआ है, ये बड़ा इंपॉर्टेंट होता है। Balance as per cash book bank column on thirty first December nine thousand, cash book का बैलेंस दिया हुआ है। तो डियर स्टूडेंट हमने एक मान के चलना है कि हम क्या हैं अपने आप में, बिजनेसमैन। अब हम व्यापारी हैं क्योंकि कैश बुक का बैलेंस दिया हुआ है, हमने कैश बुक को ही चेंज करना है, ये मान के चलना है। Cheque paid into bank but not deposited before thirty first December. Cheque bank में जमा किए पर बैंक में जमा नहीं हुए थर्टी फर्स्ट दिसंबर तक। इसका मतलब समझ रहे हो, कस्टमर ने बैंक में चेक जमा कर दिए, उसने कैश बुक का बैलेंस इंक्रीज कर लिया, बट बैंक में तो जमा नहीं हुए, बैंक में तो कम है। अब हम खुद को तो चेंज कर सकते हैं ना, बैंक को तो कर नहीं सकते भी जमा करोगे इतने दिसंबर को, तो हम बैंक के अकॉर्डिंगली अपना बैलेंस भी कम कर लेंगे क्योंकि बैंक में फोर थाउजेंड नहीं डिपॉजिट हुए थे, वहां फोर थाउजेंड कम है तो हम भी कम हो जाएंगे। इसी तरह से सारी एंट्रीज एक बार पढ़ लें फिर आगे करते हैं। Cheque issued but not presented by customer till thirty first December. Cheque किसी कस्टमर को दिए पर वो बैंक में गए नहीं पैसे लेने, टू थाउजेंड इकतीस दिसंबर तक लेने नहीं गया, बाद में गया होगा, हमें इससे मैटर नहीं है, हमने इकतीस दिसंबर तक की पोजीशन देख रहे हैं। Bank charges debited by bank four hundred, bank ने four hundred rupees as a bank charges debit कर दिए। डेबिट करने का मतलब उसके पैसे कम कर दिए कस्टमर के, खर्चा काट लिया उसके अकाउंट में से, तो भी और कस्टमर को पता नहीं, डिफरेंस आ गया। चेक और amount directly deposited by customer in the bank rupees four hundred, किसी कस्टमर ने डायरेक्टली चेक या अमाउंट उसके खाते में जमा करवा दिया और कस्टमर को और बिजनेसमैन को बताया भी नहीं, बैंक में तो पैसे बढ़ गए हैं ना, बैलेंस बढ़ गए हैं। ये सारी कुछ निकल के आई जब किसी बिजनेसमैन की मान लो कैश बुक और पासबुक को मिलाया होगा। अब हमने BRS बनानी है इस सारी ट्रांजैक्शन को ध्यान में रखते हुए।
तो स्टूडेंट ये है Bank Reconciliation Statement. काफी देर से इंतजार कर रहे होगे आप इसके परफॉर्मे का। ये इसका परफॉर्मा पर्टिकुलर्स जिसमें हमने सारा डिस्क्रिप्शन लिखना है, प्लस और माइनस रुपीज में। जब एडिशन होगा तो प्लस में, जब कुछ कम होगा तो माइनस में, ये ध्यान रखना। सबसे पहले क्वेश्चन में जब हमें दिया हुआ है, अगर आपकी सुविधा के लिए बताऊं, मैंने सेम क्वेश्चन यहां भी शो किया है साइड पे। ये स्टूडेंट्स ध्यान से देखो, पहले सबसे पहले क्या दिया हुआ है, balance as per cash book. Cash book का बैलेंस है। कैश बुक के बैलेंस में ध्यान रखना और पासबुक के बैलेंस में जब ये ना लिखा हो कि वो डेबिट बैलेंस है या क्रेडिट, हमने उसको पॉजिटिव बैलेंस मान के चलना है। पॉजिटिव बैलेंस का मतलब उसके पैसे जमा है। कैश बुक का पॉजिटिव बैलेंस डेबिट होता है और पासबुक का क्रेडिट होता है। पॉजिटिव बैलेंस हम उसको प्लस में दिखाते हैं। ये हो गया balance as per cash book लिख दिया 9000। सेकंड था cheques paid into bank but not deposited before thirty first December. 4000 के चेक बैंक में जमा करवाए पर बैंक में जमा नहीं हुए टिल डेट का मतलब 31 दिसंबर तक। अब सोचो चेक बैंक में जमा करवाए, कस्टमर ने अपना बैलेंस इंक्रीज कर लिया कैश बुक का, पर बैंक में तो 4000 कम है क्योंकि वहां पर जमा ही नहीं हुए वो पैसे अभी तक। तो हम बैंक को तो चेंज कर नहीं सकते, खुद को चेंज करेंगे। जैसे मैंने बताया हम अपने को बिजनेसमैन मान के चल रहे हैं, कारण क्या है, कैश बुक का बैलेंस दिया हुआ है, तो हमने 4000 कम कर दिए, माइनस, कम करने का मतलब माइनस हो गया, नेगेटिव। नेक्स्ट है third, cheque issued but not presented by the customer till thirty first December 2018 rupees 2000। Cheque जारी किए, कस्टमर ने बैंक में पेश ही नहीं की अभी तक पेमेंट लेने के लिए, वो पैसे लेने नहीं आया बैंक में कस्टमर। 2000 के चेक 31 दिसंबर तक लेने नहीं आया, क्योंकि जब कोई चेक जारी करते हैं ना उसको कैश कराने की डेट तीन तीन महीने होती है, कस्टमर कभी भी जा सकता है जब उसने पैसे निकाल लेने हैं। चेक जारी कर दिए, कस्टमर 31 दिसंबर तक गया नहीं, पोजीशन क्या बनी होगी सोच के देखो। जब चेक काट के दिए कस्टमर को तो कैश बुक में बैंक कॉलम में से पेमेंट कर दी कस्टमर ने अपने अकाउंट में, बट बैंक में तो वो पैसे लेने नहीं गया। बैंक में 31 दिसंबर तक 2000 रुपए ज्यादा है। अब हम खुद को चेंज कर सकते हैं, बैंक को तो कर नहीं सकते। Cheque issued but not presented for payment 2000 हमने प्लस कर दिए, जो पहले कम कर दिए थे क्योंकि बैंक में अभी कम नहीं हुए तो हमने भी 2000 ज्यादा कर दिए, भी प्लस कर दिए, ऐड, समझ लगे, एड लेस इसी को कहते हैं। फोर्थ है bank charges debited by bank rupees 400। ध्यान से, bank charges debited by bank rupees 400, bank के जो चार्जेस हैं 400 रुपए बैंक ने डेबिट कर दिए। डेबिट करने का मतलब उसके अकाउंट में से कम कर दिए कस्टमर के। बैंक जब भी डेबिट करता है कस्टमर का बैलेंस कम होता है, जब क्रेडिट करता है तो बढ़ता है, ये तो आपको पता है ना अब तक। तो क्या हुआ, चेक डायरेक्ट जो बैंक चार्जेस थे बैंक का बैलेंस कम हो गया, तो अब हम बैंक के अकॉर्डिंगली खुद को भी चेंज कर लेंगे। बैंक चार्जेस रुपीज 400 हमने माइनस कर दिए, लेस हो गए।
Cheque directly deposited by customer in the bank, customer ने सीधे चार सौ रुपए बैंक में जमा करा दिए, बैंक का बैलेंस बढ़ गया तो हम भी बढ़ा लेंगे अपना बैलेंस। हम का मतलब हम कौन है भाई? बिजनेसमैन, ध्यान रखो। कैश बुक का बैलेंस है तो हम बिजनेसमैन, अगर पासबुक का बैलेंस दिया होता तो हम क्या होते? बैंक। हमने खुद को चेंज करना है, बस ये ध्यान रखना। लास्ट में अब हम इसका बैलेंस निकालेंगे। पॉजिटिव साइड जो है प्लस साइड, उसका टोटल आया 11,400, जो क्रेडिट साइड नेगेटिव साइड है उसका टोटल आया 4,400। डिफरेंस कितने का बन गया? 7,000 का। वो डिफरेंस हमने डाला 11,400, प्लस साइड का टोटल ज्यादा है पासबुक का, इसका मतलब पॉजिटिव बैलेंस आ गया। अगर नेगेटिव टोटल ज्यादा होता तो वो नेगेटिव बैलेंस होता है, अगर पॉजिटिव टोटल ज्यादा है वो पॉजिटिव बैलेंस होता है। पॉजिटिव बैलेंस कौन कौन से होते हैं? कैश बुक का डेबिट और पासबुक का क्रेडिट। तो ये पासबुक का क्रेडिट बैलेंस आ गया। समझ लगा स्टूडेंट? तो ये था एक सिंपल क्वेश्चन। इसके अलावा बहुत सी बुक्स में आपने ऐसे भी देखा होगा कि balance as per cash book ऐसे पहले पॉजिटिव कर दिया, फिर ऐड और लेस मेथड को ऐसे भी दिखाते हैं, पहले सारी ऐड आइटम दिखा दी फिर लेस वाली, मींस जो पॉजिटिव साइड प्लस साइड में आई है वो पहले दिखा दी, जो माइनस साइड पे आई है वो बाद में दिखा दी। ऐसा भी एक ही बात है, किसी भी ढंग से कर लो, पर जब हम कंटिन्यूली करते हैं वो बेटर रहता है। उस टेक्निक को आप इजी मानोगे जो मैंने पहले बताया था, बाकी सारा ये सेम है, उससे फर्क नहीं पड़ने वाला। पॉजिटिव मतलब ऐड और लेस आइटम, ऐड पहले दिखा दी, लेस बाद में। और ढूँढने से बेटर क्या होता है कि कंटिन्यूली करते रहो, जो मैंने पहले वाले ढंग में बनाया। लास्ट में बैलेंस वही आ गया, बैलेंस एज पर पासबुक, क्योंकि पॉजिटिव साइड प्लस साइड का ज्यादा है तो पॉजिटिव बैलेंस हो गया। पासबुक का पॉजिटिव बैलेंस क्या होता है? क्रेडिट बैलेंस 7000। तो स्टूडेंट ये था ऐसा क्वेश्चन जिसमें हमने कैश बुक का डेबिट बैलेंस पॉजिटिव बैलेंस हुआ था। इसके अलावा जैसे इस क्वेश्चन में है BRS के ओवरड्राफ्ट एज पर और credit balance as per cash book, cash book का ओवरड्राफ्ट बैलेंस है। ऐसे क्वेश्चंस को कैसे करते हैं, जो ओवरड्राफ्ट या क्रेडिट बैलेंस होता है इसको नेगेटिव साइड में दिखाते हैं बस, क्योंकि ये नेगेटिव बैलेंस है। बाकी सारी टेक्निक यही रहती है। इस ओवरड्राफ्ट वाली टेक्निक को कैसे हमने करना है इस बैलेंस के साथ, टेक्निक वही है। ये इससे नेक्स्ट वीडियो पार्ट सेकंड जो BRS होगा उसमें मैं इसको डिटेल में एक्सप्लेन करूंगा। आप उस वीडियो का कीजिए। अब तक आप मैंने जो कराया मुझे लगता है आपको समझ आ गया होगा। If you have any inquiry about these concept मुझे पूछ सकते हो, कमेंट बॉक्स में जाकर लिखें, मैं आपको आंसर देने की कोशिश करूंगा। इस चैनल पर ऑलरेडी बहुत सी वीडियोस हैं इकोनॉमिक्स, अकाउंटेंसी और कॉमर्स के दूसरे सब्जेक्ट से रिलेटेड मोटिवेशनल वीडियोस भी हैं, आप उनको भी देखिए। आने वाले वीडियोस का इंतजार कीजिए। Till then thank you very much.